Friends, Central Board of Secondary Education की तरफ से एक पब्लिक नोटिस जारी किया गया है और ये नोटिस जारी करने का डेट है ट्वेंटी फिफ्थ अप्रैल 2023 को। तो चलिए देख लेते हैं कौन सा पब्लिक नोटिस जारी किया गया है। तो Central Board of Secondary Education की तरफ से सेवनटीन एडिशन का एक सीटेट एग्ज़ाम लिया जाएगा जो कि कंप्यूटर बेस्ड होगा, मतलब ऑनलाइन बेस्ड होगा। और ये एग्ज़ाम जो होगा ये जुलाई 2023 से लेके अगस्त 2023 तक करवाया जाएगा। मगर इसका जो एग्जैक्ट एग्जामिनेशन डेट है वो आपका अभी मेंशन नहीं किया गया है। तो ये जो डेट है आपका मेंशन कर दिया जाएगा एडमिट देने के टाइम। और इसका जो सिलेबस रहेगा, उसके बाद language, eligibility criterias, examination fee और एग्ज़ाम सिटीज़, ये सब भी आपका सीटेट ऑफिशियल वेबसाइट में मिल जाएगा। तो सीटेट का ऑफिशियल वेबसाइट क्या है? C TET dot N I C dot in. तो इस लिंक को आप क्लिक करके अपना सब कुछ डिटेल्स यहाँ से मिल जाएगा, ठीक है। तो चलिए आगे देख लेते हैं क्या बोला गया है। तो जो मतलब इंटरेस्टेड कैंडिडेट है वो सीटेट के जो ऑफिशियल वेबसाइट है यहाँ थ्रू आप अप्लाई कर सकते हैं। और अप्लाई करने का जो स्टार्टिंग डेट है वो है सत्ताईस चार दो हज़ार तेईस से लेके आपका छब्बीस पाँच दो हज़ार तेईस तक, ठीक है, रात के बारह बजे तक। तो जितने भी इंटरेस्टेड कैंडिडेट हैं जो सीटेट करना चाहते हैं तो आप इस वेबसाइट में जाके, मतलब C TET dot N I C dot in website पे जाके सत्ताईस चार दो हज़ार तेईस से लेके छब्बीस पाँच दो हज़ार तेईस तक रात को बारह बजे तक आप अपना एप्लीकेशन फॉर्म सबमिट कर दीजिए, ठीक है। तो आगे देख लेते हैं क्या बोला गया है। यहाँ पर एप्लीकेशन फ़ी के बारे में बताया गया है, तो देख लेते हैं। यहाँ पर कैटेगरी वाइज बताया गया है, जनरल एंड ओबीसी कैंडिडेट के लिए जो पेपर वन और पेपर टू अलग-अलग अगर अप्लाई करना चाहते हैं, मतलब सिर्फ आप पेपर वन के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो आपको थाउजेंड रुपीज़ लगेगा, या फिर पेपर टू के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो भी आपको थाउजेंड रुपीज़ लगेगा जनरल कैंडिडेट्स के लिए। अगर आप बोथ पेपर के लिए अप्लाई कर रहे हैं, पेपर वन और पेपर टू, तो आपको ट्वेल्व हंड्रेड का पेमेंट करना पड़ेगा, ठीक है। तो उसी तरह एस सी, एस टी और डिफरेंट एबल पर्सन के लिए आपका पेपर वन और पेपर टू के लिए, मतलब सिर्फ एक ही पेपर के लिए आपको फाइव हंड्रेड देना पड़ेगा, और बोथ पेपर के लिए, मतलब पेपर वन और पेपर टू के लिए आपको सिक्स हंड्रेड पे करना पड़ेगा, ठीक है। तो चलिए देख लेते हैं और क्या बताया गया है यहाँ पर। तो यहाँ पर एक चीज़ बताया गया है, जो एग्जामिनेशन सिटीज़ है ये आप चॉइस करेंगे, मगर अगर आप फर्स्ट अप्लाई करते हैं तो आपको फर्स्ट प्रेफरेंस दिया जाएगा उस सिटी में एग्ज़ाम मिलने का, ठीक है। अगर आप जितना देर करेंगे एप्लीकेशन भरने के लिए तो देखा जाएगा कि उस सिटी में आपका वैकेंसी मतलब उस सिटी में आपका कैंडिडेट फुल हो चुका है, तो आपको उस सिटी में ना देके दूसरे सिटी में भी भेज सकते हैं, ठीक है। तो जितना जल्दी हो सके अपना एप्लीकेशन फिलअप कर दीजिए, क्योंकि यहाँ पर first come first serve basis पे आपको जो एग्ज़ाम सिटीज़ है वो दिया जाएगा, ठीक है। तो चलिए आगे देख लेते हैं क्या बोला गया है। तो आगे और कुछ है नहीं, यहाँ पर कैंडिडेट को एडवाइस दिया गया है। तो so the candidates are advise to complete their application process without waiting for last date, ठीक है। ये एक अच्छी बात है क्योंकि जब आप लास्ट डेट तक मतलब वेट करते हैं ना, तो लास्ट डेट में आपका सर्वर बहुत बिजी हो जाता है, उस टाइम आपका एप्लीकेशन सबमिट होता नहीं है, तो आपका जो इच्छा रहता है इस एग्ज़ाम में बैठने का तो वो फुलफिल नहीं होता है। तो मेरा भी एडवाइस है कि जिस दिन आपका लास्ट डेट है उससे चार पाँच दिन पहले ही अपना एप्लीकेशन फुल सबमिट कर दीजिए, ठीक है। तो यहाँ पर और कुछ है नहीं, तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे। Thank you.